इंडिया, वर्ल्ड की फिफ्ट लाज़ेस कार मार्केट दे इंडियन कस्टमर हाज अक्सेस तो मैनी कार ब्रांड्स थांस तो ग्लोबलाइजेशन बट फिर भी इंडिया में एक या दो कार ब्रांड्स ही हैं जो सेल्स नंबर टॉप कर लेते हैं इंडिया में कई आटोमोटिव ब्रांड्स इधर उधर के देशों से आये पर कुछ ही ऐसे ब्रांड्स थे जो मार्केट में अपनी पहचान बना सके क्या आप जानते हैं ग्लोबल मार्केट में इंडिया ही एक ऐसी कंट्री है जिसमें 60% से ज्यादा शेयर सिर्फ दो आटोमोटिव ब्रांड्स के पास है यानि कि मारूती और हिंडाई अर्ली 1990s में जब इंडिया ने अपने दरवाजे फॉरन आटोमोटिव ब्रांड्स के लिए खोले तब यहाँ पर इनिशिल बिजनस सेट अप करने वाले वर्ल्ड के कुछ रेनाउट ब्रांड्स थे जैसे की सुजूकी, जेनरल मोटर्स और फोर्ड जी हाँ दो अमेरिकन ब्रांड्स और अब हम आचुके हैं 2022 में जहां पर कुछ कारमेकर्स जैसे की फोर्ड और जेनरल मोटर्स इंडिया छोड़के जा चुके हैं पर क्यों?